का डिश만ливо में का तो कैसे हैं आप लोग के लो ृप की जा french कैसे के सबस्त है निखonne लास्ट ने बात किया था सैन सेलमिन का सिरे जीशन वंन कंप्लेट किया था जिस में में केमिकल पोटेंशल का बहुत बढ़े अप्लिकेशन करके आपको मस्त जबदस सिखाई थी और उस पर बेज हमने कोशन भी किया था और बहुत जिन willkommen ने देखा और आज को बता dois कि आज का अज का इस चेपटर का जो सबसी इंपर से इंपर्टिन पां स प्रोलोशन का वह मैं discuss करने जा रहा हूँ, advance के लिए तो बहुत ही ज़्यादा important है and that is called distillation, तो distillation में हम लोग बात करते हैं dew point की, distillation में हम बात करते हैं bubble point की, distillation में हम बात करते हैं tie line की, ठीक है, और यही पर हम बात करते हैं पता क्या composition of first bubble, composition of last drop of liquid, है ना, बहुत सारी चीजे हैं कि आप liquid को vaporize करते जा रहो, करते जा रहो, करते जा रहो, तो last drop बचेगा तो उसका composition क्या बचेगा, या फिर आप liquid को vaporize कर रहे हो तो पहला bubble बनेगा तो उसका composition क्या होगा, vapor pressure x, y graph देखेंगे, temperature x, y graph देखेंगे, vapor pressure और graph से relate करके हम question को कैसे solve करेंगे, simple tricks और techniques से, है ना, वो सारी चीजे हम लोग देखने वाले हैं आज की class में, तो आगे start करें उससे पहले, बैटा, swag से सवागत हैं आप सभी का, most welcome to all of my lovely and pair of vacation, आप सभी का बहुत-बहुत सवागत हैं, और इन सब चीजों को सीखने के लिए एकदम बस पेटी बांद लो और बैट जाओ, pen paper लेकर, और जब अस तरीके से सिखो बैटा, कोशिस करो कि साथ-साथ जो आप lecture देख रहे हो ना, तो साथ-साथ notes भी बनाते जाओ, pen paper, क्योंकि देखना ही नहीं है, साथ-साथ note भी करना है, अगर आपको लगता है कि थोड़ा slow है तो fast कर सकते हो, fast है तो slow कर सकते हो, या फिर pause करके कि आप लिख लो, फिर आगे बढ़ो, इस तरह से नोट साथ-साथ, pending मत रखना कोई भी चीज, क्योंकि ये जो सीरीज में आपको चला रहा हूँ, मैं आपको बार बूल चुका हूँ कि जितने भी physical chemistry के important topics होंगे, advanced के लिए वो सारे के सारे में cover कर दूँगा, comment box में आप मे क्या करते है, as usual जी जीजी section की बात करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग जलग दिखलाजा section की बात करते हैं, जससे आपको idea लगेगा कि आज की class मे हम क्या boom करने वालें, क्या dh bord करने वालें, क्या dhuma-dhuma करने रोलें, आज आपको सम्थ बहाना से cumpl़े सारे में के आने ओला यहां पर, last drop of liquid, यहां न, देखो ज़रा सा यहां पर, आप ज़रा इसको पाढ़ना ज़रा सा, देखो, composition of first drop of condensate, total pressure at which first drop of condensate formed, find the composition of condensate whose normal boiling point is t, है न, find total when last trace of vapor remains, find the composition of last trace of vapor, बास समझ रहा गोटे, तो इस तरह के questions हैं, अब आप देखो, यह आप देखिये यहां पर, यहां यहां पर देखिये, ज़रा 7th part को देखेगा, if half of the liquid is vaporized, मतला आप पास यह container था, इसमें इतना सारा liquid भरा था, इसका आधा liquid पूरा का पूरा अगर vaporized हो जाएगा, तो उस case में vapor pressure क्या होगा, समझो, बड़ी मस्स चीज़े हैं, आप ज़रा आगे देखो, है न, क्यारा, when 3 3 4th of the liquid is vaporized, मतलो यह solution है liquid का, इसके अंदर यह liquid भरा हुआ है, इसका 3 4th part अगर पूरा का पूरा vaporized हो जाए, तो उस case में, है तो टोटल vapor pressure क्या होगा, यह सारी चीज़े बड़ांस के लिए बहुत important है, तो अगर आपने पहले से किया है, तो अच्छी बात है, नहीं किया है लेक्चर में लाइध्यान से लगे रहना होगा, और लास्ट तक जाना होगा, सो दैट कि concept किदम crystal clear करें पहले हम, और फिर in questions पे हम attack मारें, और चुटके में solve करें, कैसे चुटके में solve करें, ठीक है, तो चले start करने से बहले, पानी पीते हैं तोड़ा से, चले true करते हैं, त तो चले, शुरू करते हैं, बिना किसी रुकावट के, let's roll, तो भाया, यह आपके सामने पेस है, जणाब, vaporization and condensation process, distillation की बात हो रही है, पुरा feel के साथ हम लोग काम करेंगे, एकदम मस जबदस, देखना और सईसर सीखना, बिलकुल भी दिक्कत नहीं आएगी, concept एकदम लिक्विड है, दोखो, यह जो यहां पर है आपके पास, यह लिक्विड है, और यह vapor है, similarly यहां पर यह liquid है, यह लिक्विड है, यह लिक्विड है, यह लिक्विड है, यह लिक्विड है, और यह लिक्विड है, और यह लिक्विड है, तो आपनी starting में क्या क्या एक system ले ल और वेपर हैं यह एक दूसरे के साथ बेटा किस में आएंगे है एक लूप्रियम में आजाएंगे कि नहीं आजाएंगे यहां पर भी लूप्रियम में आएंगे यहां पर भी लूप्रियम में आएंगे यहां पर भी लूप्रियम में आएंगे यहां पर भी लूप्रियम में समझना, a b volatile है, देखो गया उपर, b b volatile है, देखो गया ऊपर, छीक है, so a and b both are, है ना, देखो, volatile, but a is more volatile, a is ज्यादा volatile, ज्यादा volatile होने के बतलब यह वेपर में ज्यादा जाएगा, किसके respect में, b के respect, और जब हम यहाँ पर x जो लेख रहे हैं, वो बेटा हमेशा more fraction liquid form में जो भी substance होगा उसका more fraction liquid form में होगा और जब हम y लिखेंगे तो more fraction होगा किसी भी substance का किस में होगा वेपर फेज में होगा और जब हम total pressure की बात करते हैं total pressure का हम लोग यह formula यूज़ करते हैं यह आपको पता है बहुत अच्छे से PA0-PB0 plus XA plus PB0 या फिर हम इसको ऐसे भी लिखते हैं अगर आपको यहाँ दोगा PT equals to PA0 XA plus PB0 XB आप बता हो बता चुकिया आपने X लिख दिया मताब liquid so more fraction of A in liquid phase more fraction of B in liquid phase PA0 and PB0 is vapor PA0 is vapor pressure of A in pure form vapor pressure of A in pure state and PB0 is vapor pressure of B in pure form pure form में निकाला जाता है मताब क्या किया जाएगो उसमें A को अलग सिस्टम में रख लिया जाएगा जैसे हमने लास्टेशन में दिखाया था pure liquid था ना pure solvent कैसे vapor pressure निकाला था chemical potential के यूज़ करके वह ऐसे निकाला जाएगा अब आगे बढ़िये देखे अब आगे क्या होने वाला है अब उचे बताओ बढ़िये जो A है एक की बात करके चलते है तो बढ़िये जो A है यहाँ पर एक जनरल फॉर्म लेके चलते है वैसे X से X भी तो मैंने आपको बता दिया जनरल फॉर्म लेके चलते है लेके इस लिक्विड में जब एकलूब्यम आया तो उस टाइम पर इसका मोल फ्रेक्शन लिक्विड में एका X है तो बढ़िये वेपर में गया तो कितना हो गया Y हो गया कितना हो गया Y हो गया अब उसे बताओ बढ़िया A is more volatile तो बहिया A काफी ज़्यादा बोलाटाइल है तो इसका मैक्सिमम पाट किसमें वेपर में जाने की कोशिज करेगा चुकि जो total pressure होता है वो इसका कितना है यहां पर लिक्विड में लेंगे तो लिक्विड में X है तो इसका कुछ न कुछ solution का total vapor pressure आगा suppose that is pt1 अब सुनना ज़ा ध्यान से अब आपने क्या किया कि जितना भी vapor यहां पर बना था इसका मतलब क्या हुआ बेटा कि यहां पर बी बी उपर गया होगा और इंपर गया होगा डाय एकसम आ । ज्यादा होगा, A का एमांट ज्यादा होगा, क्यों, A is more volatile, B is less volatile, तो B भी उपर गया होगा, बट इसका एमांट यहाँ पर कम होगा, और A का एमांट यहाँ पर ज्यादा होगा, So A becomes richer in vapor phase, A becomes richer in vapor phase, और चुकि यह B कम गया है, तो B becomes richer in liquid phase, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा रहे जाएगा, थोड़ा उपर जाएगा, तो B लिक्विड में richer होगा, A वेपर में richer होगा, I think यह बात समझ में आगए, अब हम क्या करेंगी बटा, कि जितना भी यह वेपर है, इसको हम condense कर लेंगे, क्या कर लेंगे बेटे हम इसको condense कर लेंगे, समझना, यहाँ पर हमने condenser लगा दिया, तो यहाँ से यहाँ तक क्या हुआ, वेपराजेशन हुआ, ध्यान देना, फिर यह बेटा क्या होने लगेगा, condensation होने लगेगा, condense हो क्या मितर, condense, पूरा का पूरा पार, जितना सब condense करके यहाँ पे डाल देंगे, जैसे condense करके डालोगे, लिक्विड में आ जाएगा, आप सुनना, पेटा यहाँ पर जो एका, मॉल फ्रेक्शन वेपर फेज में था, यह पूरा का पूरा उठा के, आपने क्या किया है, इस वेपर को condense करके यहाँ लिक्विड में डाल दिया, तो पेटा, composition तो change होगा नहीं, जितने मॉल वेपर में थे, उन पूरा को condense कर दिया, लिक्विड में लिक्विड में लिया और यहाँ डाल दिया, हाँ, बट इतना है कि वेपर से लिक्विड में हो जाएगा, तो पेटा, मॉल फेक्विड तो change होगा नहीं, चुक्कि यह लिक्विड हो गया है, तो अब यह X1 हम इसको बोल देंगे, लेकिन यह X1 का फैलू, क्या यह Y के बराबर ही होगा, क्यों, क्योंकि जतना रिक्विक्विड में इसका यहां था, पूरा का पूरा वेपर को आप लेकर हो, यहा कर दो तो पात। माँका बोल लिक्विड में यहां था, तो पै अब यह यहां पर X1 भो गया, तो आप देखो ना यहां पर यह XA था, यह X था और यह Y था, जब X था तो PT1 था, और यह X1 हो गया, तो यहां पर total vapor pressure PT2 हो जाएगा, तो जैसे आप condensation करते जाओगे, vaporization condensation करते जाओगे, तो total vapor pressure भी system का, क्या होता जाएगा, change होता चला जाएगा, चल आगे बात करते, फिर से equilibrium आजाओ, अब यह बताओ फिर से more बोला टाइले, तो यह ज़्यादा उपर जाएगा, और अगर ज़्यादा उपर गया, तो बताओ ना मुझे, अगर ज़्यादा उपर गया, तो यहां पर more richardy ने हो जाएगा, और यह क्या होगा, less amount of भी यहां पर आएगा, अब बता बता, इसका मतलब अगर हम बात करें, आपर x1 और y1 गी, तो कौन ज़्यादा होगा, फिर से वही बात ही वेपर में ज़्यादा जाएगा, तो y1 x1 से ज़्यादा होगा, और x1 है क्या y है, एक स्वान है क्या y है, देखो, तो इसका मतलब y1 का value y से होगा, इसका मतलब यहाँ पर जो वेपर आये, यहाँ पर जो वेपर आये थे, यहाँ पर एक वेपर ज़्यादा आ गये, अरे भाई सहाव, देखो, होने क्या वाला है, इसको मैं बेसिकली बोलता है, फ्रैक्शनल डिसलिशन, जरा देखिएगा, देखो, होने क्या वाला ह है ना और यहां के बराबर था क्योंकि पूरा का पूरा यहां आया था तो X1 एकुस्ट Y यानि Y समझ रहो जहां पर X1 आप वहां पर लिख सकते हो तो Y1 इस यहां से क्या रिजल टारा है कि Y1 का फैलो इस Y से चाता है मतलब कहने का मतलब देखना जैसे आसा इधर जाते जाओ अपर इसको है जाते हैं यहां पर फिर शिफ तो यहां पर रकल गया है तो यहां पर डिखना से लेकिन क्या ये X2 बेटा Y1 के बराबर ही होगा, पूरा के पूरा पूरा तो उठा के लाए होगा, आप यहाँ पर यहाँ, फिर से एकलूब्रियम आएगा, अब इसका वेपर फेज में, जो composition होगा, वो Y2 हो जाएगा बेटे, तो बताओ, क्या ये Y2 इस X2 से जाधा होगा, अब इस से जाधा होगा, इसका मतलब यह कम था, फिर और जाधा हुआ, फिर और जाधा हुआ, अल्टिमेटली होता क्या जा रहा है, इसका मतलब कि जो आपका वेपर फोर्म है, उसमें एक amount बढ़ता चला जा रहा है, तो A रिचर इन वेपर फेज होता जा रहा है, और B र पुला सा उपर जा रहा है और बाकी का नीचे रह जा रहा है तो ऐसे करते करते जब आगे बढ़ोगे यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब लिक्विट आलग से और जो नीचे भाणी मिल जाएगा तो अपिस इस तरह आप इसादा कर सकते हो यहां पर अर अपको प्यूर अबताएब बोलो बड़े और यहां पर आप देख रहो बड़े करद यहां पर यहांपर Code आप देख़ जैसे यहांपर X1 Sesame's having day यहां रहा है फिर X3, Y3 हो जा रहा है तो दुखो यहांपर आप देखो कि Y बढ़ रहा ह dociau यहां पर X भी बढ़ेगा मै इसना रहा कोई की XT greater than X2 greater than X1 greater than X. यह क्या है? मोल फ्रेक्शन ओफ A in liquid phase. मोल फ्रेक्शन ओफ A in वेपर फेज. और चुकि X बढ़ रहा है, तो भी यह PT का फॉर्मुला क्या है? X बढ़ रहा है, तो इसका हम उताँ PT भी बढ़ेगा. इधर से इधर जाने पर आपका क्या होगा? टोटल बेपर पेशर भी बढ़ता चला जाएगा. ओबियस्सी बात है. तो देखो, PT 4 सबसे ज़्यादा होगा. उससे कम PT 3 रहे, उससे कम PT 2, उससे कम PT 1. बटा बताओ, क्या एक कहानी पूरी समझ में आई किया? इस तरह से हम A को बाहर निकाल सकते हैं. तो A और B को हम क्या कर सकते हैं? बटाओ, सेपरेट कर सकते हैं. अब इससी चीज़ को हम ग्राफिकली बहुत तगड़ी से समझेंगे. मतला, more fraction in liquid and more fraction in vapor. एक्सवाई कर को थोड़ा सा समझते हैं, जरा देखे कैसे. एक्सवाई कर को समझने कि यह कर तो आप बहुत अच्छे से जानते होगे. यह जो कर होता है, इसको हम आईसे याद कराते हैं, कि प्रेशर है ना बेटे. तो इसमें दो कर्व हैं, ज्यान देना, यह प्रेशर है, उपर जाने से प्रेशर बढ़ रहा है, प्रेशर ज्यादा होने से बता है और लिक्विड होता है कि वेपर होता है, अगर आप किसी सिस्टम को प्रेशर बढ़ा दो, बढ़ा के रखो प्रेशर ज्यादा रखो, तो तो उपर जाने से pressure बढ़ रहा है, इसका मतलब उपर वाला part जो आपका liquid होगा, तो अब इससे बात है नीचे वाला part का आप वेपर होगा, और ये जो बीच वाला part है, यहां पर liquid प्लस वेपर दोन होगे, जहां पर equilibrium आता है, जहां पर equilibrium आता है, और यह जो पहला यह वाला ज सब कूल लिक्विड ऊपर जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं सब कूल लिक्विड यहाँ पर जो वेपर होता है इसको बोलते हैं सूपर हीटेड वेपर और यहां पर just vapor liquid में convert होगा यहां पर just liquid vapor में convert होगा तो यह जो range बीच वाला है यह वाला आपका liquid vapor equilibrium को represent करेगा यहां पर कैसे करेगा यहां पर आपको समझाते हैं यह पर यह पने पहले से रहिए तो इसमें just simple यह ग्राफ कैसे बनते हैं पूरा mathematics के लिए आपने बना रख आए तो इस पर नहीं जाएंगे अब होता क्या कि मान लो इस system को देखो जहां से जराब है ना समझ ना बेटे इस system को तो इसका मतलब यह liquid की लाइन है तो इसका मतलब वेपर है, तो यहां पर वेपर की बात होगी हर जगह पर यहां पर वेपर की बात होगी और यहां पर इसके हर एक पॉइंट पर हम बात करेंगे किसकी लिक्विट की बात करेंगे अब हमें लिक्विट से जाना है वेपर या वेपर से जाना है लिक्विट तो क्या होगा तो इसके पहला वाला concept कैसे separate करेंगे, क्या process है, कैसे कैसे होता चलागे, वह आपने बढ़े हैं डीटेल में समझ लिया, अब जड़ा समझना और अच्छे से, यह equilibrium में है, यह system यहाँ पर किस में है, यह equilibrium में है, system equilibrium में, liquid vapor equilibrium में है, ठीके, okay, अगर हम एक ही बात करें, तो A का liquid phase मे पर X से का value, X से, कुछ mole fraction होगा, कुछ भी value ले सकते हो, like 0.4, 0.6, जो भी होगा, liquid, तो liquid है, तो liquid, मतलब mole fraction X, यह X और Y दोनों को represent, यह axis है, XY दोनों को represent कर रही है, but वह X कहाँ पर represent करोगा, उसको यह liquid के लिए, तो यह आपका X से हो गया, फिर liquid से कहाँ गया, vapor में गया है तो vapor की line तो यह है, तो अगर vapor का composition निकालना, तो आपको इस line पर बात करनी होगे, so this is Y है, देखो, और यह जो line है, समझना, यह जो line है, इसी line को हम बोलते है, tie line, tie line, और यह tie line बताता है, कि liquid vapor किस में है, equilibrium में है, समझ लो, अगर आपने नहीं पढ़ा पहले से, तो समझ लो this line is called tie line, तो इस pressure और एकसवाई graph में, जो यह line है, this line is tie line, और ही tie line बताता है, कि liquid vapor किस में है, equilibrium में है, और बेटा बताओ, जब इस system equilibrium में है, तो इसका particular total pressure होगा, कि नहीं होगा, तो इसका particular total pressure होगा, तो इसका total pressure होगा, टोटाल pressure दो को particularly, वो तो particular, अब एक सी बताओ, PT क्या एकसे है ना देखो इसका total paper pressure होगा कि नहीं होगा मुझे इस होगा और अगर होगा तो बताओ यहाँ से यहाँ तक x नहीं तो है एकसे ही तो है एकसे ही तो चेंज तो हो रहा है लिक्वीड का इदो कि इस ही पॉइंट पर यह यह और एकसे है तो इसको total pressure पीटी रहेगा तो यहां से यहां तक चुक एकसे चेंज हो नहीं रहा है इसलिए यहां पर जिसका जो टोटल पीटी रहेगा वो कॉंस्टेंट रहेगा और कॉंस्टेंट होने के लिए इसके परलल ही ग्राफ खीचना पड़ेगा हमको आपका टाइलाइन है जो कि लिक्विड वेपर एक्लूप्रियम को रिप्रजेंट करता है बात यहां तक समझ में आती है कि नहीं आती है चले एकसे प्लस एकस भी बेटे कितना होता है आप जरा समझिएगा जरा ध्यान से गौर फर्माईएगा माल लेते कि इस पॉइंट पर यहां पर एक की रिस्पेक्ट में जा रहे हैं यहां पर एक की रिस्पेक्ट में अगर जाएं यहां बी के रिस्पेक्ट में भी आप जा सकते तो दोनों दिखाते हैं आपको दोनों Similarly, ya plus yb, b1 होता है, बहुत तगड़ा concept है, ज्यान से समझिएगा, x से 0 है, तो अगर मान लो, x से 0 है, इसका मतलब a ही नहीं, इसका मतलब एक से 0 है, कोई भी मॉल नहीं है, इसका मतलब k val b था किसको पूरी line का पूरी, या pure b को रपी नौट बोला, यहां पहुंचे लिए एक से 1 हो गया तो यहां पहुंचे लिए एक से 1 हो गया अच्छे लिए एक से 1 हो गया तो यहां पहुंचे लिए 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 समझ रहो और अगर y भी 0 हो गया तो यहां पर डालोगे तो यह कितना आजाएगा कानी समझ में ना तो यह जो लाइन भेटा उपर होता सब रखने यहां ध्यू अध्यलिक्वीट यहां पर लोग अब दुद इस पर जितने भी points होगे, सब पर liquid होगा, liquid को हम लोग dew भी बोलते हैं, dew, और यहां पर इन points को हम लोग जहां पर कोई साथ भी point अपलेते जाओगे, उन सब को हम बोलते हैं, bubble, चुकि वेपर है, वेपर का मतलब bubble, तो यहां पर इनको हम बोलते हैं, bubble point, और भी समझाएंगे तो आपको यह explanation यहां तक थोड़ा time लोगा बटे, लेकिन बढ़ियां से और तगड़े से समझो कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, और बढ़ियां मस तरीके से समझने कोसिस करें इन सरी चीजों को, कि यह fractional distillation होता है, कैसे कैसे curve का कैसे use किया जाता है, तो मुझे लगता ह कि मैंने आपको यह बात समझा लिए, अब time आ गया कि और बढ़ियां तरीके से graphical analysis किया जाए, और तगड़े तरीके से graphical analysis किया जाए, तो एक दम प्रूब करके दिखाऊंगा, बहुत बढ़ियां graph बना के दिखाऊंगा आपको, जरा देखिए, गौर फर्माएगा जनाब, चलिए थोड़ा चा पानी बेज़े, गट, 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 चलिए, तो बढ़ते हैं, आप नेक्स्ट कॉंसेट की तरफ जरा तगड़े से देखिए, बहुत बढ़ियां चीज, बहुत मस्त चीज आपको तुम जाने जा रहा हो, गौर फर्माएगा जनाब, ठीके देखो बटा, क्या था, समझना, अच्छा, एक पिचीज बंज़े पहले बता दो, अभी जो मैंने बताया, कि अगर आपको लिक्विट से वेपर जाना है, तो बटा यह लिक्विट लाएन है, और लिक्विट वेपर एकलूब्रियम की बात करनी है, तो हमेशा यह टाइला लिक्विट का लाएन है, और लिक्विट का लाएन है, तो लिक्विट का लाएन है, तो लिक्विट का लाएन है, तो लिक्विट से आप यहाँ पे गए, समझना, तो लिक्विट से जब वेपर जा रहे हो, तो लिक्विट से वेपर कौन सा प्रोसेस होता है, क्या वेपरा और जब वेपर से लिक्विड जाओगे तो क्या होगा कंडेंसेशन होगा वेटा बहुत तगड़े से मैं इस चीज को लेके आपके सामने रख रहा हूं समझना कि अगर आप समझ गए ना चीज़ों को बहुत तगड़े से तो बहुत ही इंपोर्टेंट है और समझ गए ना तो कोई भी कोशिण आप छोड़ोंगे नहीं हर चीज को चुन-चुन के बताने जा रहा हूं टाइलाइन पता चल चुका है आपको ड्यू पॉइंट पता चल चुका है आपको बबल पॉइंट पता चल चुका है इनका और भी अप्लिकशन भी जबर दस्त आएगा दिरी अगला हम ग्राब दिखाते हैं आपको अब शुरू करते यह चीज तो आपको पहले भी समझा चुका हूं अब ज़रा तरीके बेद्ध्यान देना तरीका मैं क्या बताने जारा हूं बट एक ची बताओ यह है तो यहां पर नहीं लिखा है यहां पर एक से जीरो है और एक से कितना हो गया वन हो गया और एक से वन हो गया तो अबिस्टी बात एक से जीरो हो जाएगा और एक से वन है यहां पर एक से जीरो से वन हो रहा है यानि एक से और यह बढ़ रहा है यहां बताओ कोशन किसी भी तरह के पूछा जा सकता करिए हर चीज को समझे हां अब यह लिए ग्राफ चन फी पर और बटाईगे यह invent Way 2 अधीय को मैंने तो क्रोप्र अगर किसी भी solution का more fraction liquid form का change होगा तो अब इसका total pressure भी change होता चला जाए at a particular temperature. चलो यह बात भी हमें समझ में आती है और इधा जाने से total pressure बढ़ रहा था हम आपको बता चुके है अब इसी चीज़को हम पूरा graph में डाल के दिखा रहे हैं आपको बताओ यह graph अभी समझे थे की ने समझे थे कि उपर वाला यह liquid का इसके हर एक point पर liquid होगा इसके हर एक point पर vapor होगा यह वाला आपका dew point होगा नीचे वाला आपका bubble points होगे सारे चली यह बात में समझ में आती ह होगे तो कौन सा लाइन खीच होगे टाई लाइन पारलल टू एक्स वाई एक्सिस इस एक्सिस के पार चली आप सुरू करो ध्यान से लेक्ट मान लेते कि आपके पास इनिशली एक सिस्टम था बटा समझना समझना आप जरत तकड़े से एकदम मस्त जबदस तरीके समझा देंगे अभी जो मैंने आपको इसमें समझा है था ना कि किस तरह से आपने प्योर एको अलग कर लिया प्योर भी को अलग कर लिया वह मैं आपको ग्राफ में समझाने जा रहा हूं और यहीं पर आपको कंडेंसेशन भी समझाने जा रहा हूं और एक्दम क्लिर निकाल के द कौन सी लाइन हो करोगे इसको लिक्विड वाली लाइन में तो लिक्विड वाली लाइन तो उपर है तो लेट इस इच एक्स देखो यह एक्स है हमने यहां से सुरू किया शुरूआत हम यहां से कर रहे हैं यहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं ठीक ही यह चले यहां पर मैं आप फट आपर समझाएंगे बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा पर बताओ अब यह क्या यह दोनों आपस में एकलूब्रियम में है लिक्विड वेपर तो लिक्विड से वेपर जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो इसका वाई है तो एक्स और वाई आपस में एकलूब्रियम में है ना बेटे लिक्विड और वेपर और यह लिक्विड का मोल फ्रैक्शन है एका और यह वेपर फॉर्म में एकलूब्रियम में तो बटा एक्स से आपको एकलूब्रियम अब लिक्विड है लिक्विड से वेपर में जाने के लिए आपको एक ट यही तो समझाए थे ने बेटा अभी कि अगर XA है तो यहां पर आपको YA मिल जाएगा अगर यह दोनों Eclubrium में है XA और YA तो अगर यहां पर XA और यहां पर इसका वेपर में YA है तो तो यह पर यहां से यहां तक जारो तो क्या यही वेपराईजेशन हो रहे है। अब सुना फिर आपने क्या किया था यहां पर कंडेंश किया था याद करोगे तो जो भी वेपर वो लिक्विड में आएगा अरे भाई साहब पूरा का फूरा । पूरा पूरा बिड्ट में आ जाएगा तो बिया इस जो भी पूरा है लिक्वीड में आ जाएगा अब जारा देखो बिटा, फूदा थाß य लिक्वीड यहं यहां पर पूर को कंदेंच history कर के यहां लाना चाहर हो जारा है, भीटुफो जब्लों कंदे अगर आप इसकी बात करो इस line की तो more fraction के लिए लाइन है और अगर इसके parallel इसका मतलब more fraction इस line के लिए constant होगा तो दोगो यह पूरा का पूरा x1 में convert हो गया देखो y पूरा यहां पर आया उसको हमने क्या बोल दिया x1 हमने का थे ना पूरा graph में निचोड दिखा देंगे आपको तो बढ़े बताओ क्या यह x1 के बराबर हो गया yes this y is equals x1 दोनों बराबर है देखो यह देखो इसके parallel जा रहा है y के parallel y के parallel लगर जाता तो x constant होता है इसक दोकर x1 और y बराबर है oh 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 तो यह condensation हो गया फेटे औ X1 और Y1 में equilibrium है तो इनके लिए फिर टाइलाइन खीचोगे फिर से अब देखो अब आप कहां पर हो लिक्विड में हो तो लिक्विड से फिर से equilibrium के लिए आपको कहां पर जाना होगा अब देखो एक्सवन वाइवन देखो एक्सवन वाइवन है ना equilibrium में टाइलाइन के थ्रो तो जब कभी भी आपको equilibrium नजर रिप्रेजेंट करनी हो तो हमें सा टाइलाइन आप देखो वाइवन पहुंच गए आप क्या करोगी बैटा फिर जितना यहां पर वेपर है उस पूर बॉर वाइवन ना तो अब पुरा का पूरा ऐसे जाậोगे तो इसे कंडेंस हो जाओगे कि नहीं हो जाओगे आप नहीं हो सॉरी ये परंद्रश हो जाutarगगा और देखो तो y1 से x2 देखो y1 जिसको आपने x2 देदिया यही y1 तो है x2 तो बटा बताओ यहां पर y1 x2 बरावर होंगे नहीं बरावर होंगे अगें condensation अगें condensation ऐसे करके बटा बताओ फिर x2 y2 अब फटाबर कर दें आगे आगे अब देखो x2 y2 x2 y2 आपका equilibrium तो देखो x2 y2 equilibrium वेपर में पहुंचे फिर इसको पूरा का पूरा क्या करोगे condens करोगे तो यहां पर आओगे तो condens करने के लिए पूरा का पूरा ऊपर चले जाओगे ऐसे फिर से condens करो कि आपको liquid में करना अट हो तब ही तो तो लिक्विड में गये तो जैसे यहां पर गये देखो x3 हो गया की नहीं हो गया और x3 और y2 पूरा का पूरा इधार आए तो x3 y2 बराबर है की नहीं जाए दो यहां पर x3 y2 बराबर है ओ भाई साब फिर आगे बढ़ इसी प्रॉसेशन वेपराज़शन यहां पहुचोगे जैसे यहां पहुचो के बिजट आपको बता ना यह पे और एक लिए होता है बताया देखो तो आपको यहां पे प्योर अ मिल जाएगा और इसको इसी प्रोसेस को पोलता है डिसलेशन सो दिसी डिरिंग करना सिशन व यह बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है इसका मतलब आपका X1, X2, X3 यह भी बढ़ता जा रहा है तो भाईया वही तो बोले थे ना बताये थे ना क्या वताये थे कि जो आपका Y3 होगा अब ग्राप से भी देख लिया कि नहीं देख लिया अब इससे अच्छा इधर X3 है तो भाई इधर देखो ना मौल फैक्शन आफ ए बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है जिरो से वन हो रहा है तो इधर जान से मौल फैक्शन आफ ए लिक्विड भी बढ़ रहा है मौल फैक्शन आफ ए वेपर भी बढ़ रहा है देखो दोनों बढ़ रहा है तो अब चुकि x बढ़ रहा है तो pt x से dependent होता है और x बढ़ रहा है तो pt भी बढ़ता चला जाएगा तो बढ़ता यह pt1 है pt2 है pt3 है pt4 है इस वाले में जो total pressure होगा वो pt1 होगा sorry pt1 किस के लिए था देखो x1 y1 के लिए था चेक कर लेना क्या क्या है क्या है नहीं है tt1 pt2 pt3 था इक Así a pt1 pt1 आपका x और y कि लिए था चेक कर último तो चेक करो यह pt1 से प्रिको x1 और y1 चे लिए gepान और वाई वन के लिए pt3 है गली这是 pt3 इसके लिए पीटी फॉर था ना इसके लिए दो कोई पीटी फॉर है इसके लिए पीटी तरी चेक कर लो तो चैसी जासे आप मुल्फक्शन चेंज करते जाओ उनका टोटल भी पर पिशन भी चेंज होता चला जाएगा और फाइनली आपको यह और भी सेपरेट होके अलग से समझ लिया होगा है तो वही चीज है इस चीज को यह वाला जो ग्राफ है इसको मैंने थोला सा बढ़ा करके दर दे दिया आपको आपको आप समझ सकते हो कि सारा का सारा चीज देखो यहां पर क्या हो रहा है तो यह वाला पार्ट आपका लिक्विट है लिक्विट से वेप में जा रहे हैं, तो vaporization, फिर दो को vapor से liquid में जा रहे हैं, condensation, vaporization और आपको यहाँ पर प्योर एमिल जा रहा है, यह दो को, यह y3 greater than y2, x3 greater than x2, यह सब दिया है, पुरा पूरा ग्राफ आपके सामने यहाँ पर है, तो here total vapor pressure of mixture at each different composition changes, हर एक composition पर दिखो, यहाँ जब x था तब अलग था, फिर x21 हुआ तो अलग था, x2 हुआ तो अलग था, x3 हुआ तो अलग था, तो यहाँ पर xy जब था तो pt1 है, x1 y1 है तो pt2 है, x2 y2 है तो pt3 है, x3 y3 है तो pt4 है, बेटा बताओ, कहाणी clear हुई की नहीं है, बात समझ में आया की नहीं है बेटा बताओ, यह process पुरा complete समझ में आया की नहीं है, अभी वो जो questions मैं जलक दिखाये था ना बेटा, अभी तो कैसे चुक्ती में solve करोगे, पहले ही सारे concept को माइन में घुसा होता हो एकदम दपस अस्तरी कैसे, चली यह हो गया अच्छा यह ग्राफ बेटा भी हो सकता तो अगर अगर सबोज बी ज्यादा बोलाटाइल होता तो वी का बेटाइल ज्यादा होता तो बी इधर हो पी अनौट गर दन पी बी नौट होगे तो पी अनौट उपर है न पी बी नौट नीचे इस तरह से बट अगर कभी ऐसा हो जाए जैसे कि आपको नेक्स क्राफ में समझाते हैं यह है यहाँ पर क्या है यह पी अनौट है और यह दोको पी बी नौट है यहाँ पर क्या है ए इस बात को भी आप समझ लें, वह भी हम पता दें आपको, but if, but if B is more volatile, ऐसा भी तो हो सकते हैं पिटे, तो पी बी नॉट जादा हो जाएगा किस से, पी नॉट से, और उसके लिए कर आप ग्राब बनाएं, तो ज़रा देखियेगा, पूचे भी आप समझ लें, क्योंकि कोई format हो जाजाता है, हमें गरबार नहीं करना है, अब देखो B है, तो B वेटा उपर आजाएगा, तो कि यह ज्यादा है, और यह A आपका नीशे आजाएगा, तो कि यह कम है, तो यह कुछ ग्राफ इसका इस तरह से बनी जाएगा, यह आपका लिक्विड वाला होगा, यह आपका लिक्विड वाला होगा, इधर जाने से प्रिशर बढ़ेगा, यह आपका लिक्विड वाला होगा, यह आपका लिक्विड वाला होगा, इधर जाने से प्रिशर बढ़ेगा, यह आपका लिक्विड वाला होगा, तो B अगर यह वेपर को सो करेगा और यहां पर टाइलाइन खीचोगे तो वेपर लिक्विड इकलूटियम को सो करेगा बताओ बेटे सची बताओ यहां तक जैसे आपने देखना तो तुरंद वीडियो को पहुच करके सबसे पहले अच्छा यह तो आपका हो गया क्या कि आपने प्रेशर बिख लिए ऐसे आम टेमपरेचर कर भी तो बात कर सकते हैं यहां पर हमने क्या किया था कि टोटल प्रिशर को भारी करते चले गया और ग्राफ बंते चले गया कंडेंशेशन और वेपराजेशन होता गया कंडेंशेशन वेपराजेशन होता गया होता गया होता गया होता गया और हम आगे बढ़ गये और हमने डिस्टिलेशन कर लिया हमने सेपरेशन कर लिया ए और बी को सेपरेट कर लिया ठीक है तो अब आगे जो हम बात करेंगे व तक मिन्से क्षेंसे कैसे इसे सौल्बोंगे अब तो भात समझेंगे आप उसोल सब्सक्राइब कानि या तक समझ में आरी किस्टल क्लियर हे और हुरी है मैंने डियाग्राम भी बनाया Пटारा बॉक्स वह न के सिस्टम वह करके के दिखाया उसके बाद उसको डइरेक्ट अबने ग्राफ में डाल की दिखा दिया है तो आई हो बेट आपको बहुत 100% किस्टल क्लियारीटी आ रही होगी और अगर किस्टल क्लियारीटी आ रही तो कॉश्चन बहुत जबादस तरीके से फिर आप करने वाले हैं तो अब बात करते हैं कि इसकी बैटा, temperature versus xy curve की, okay, इच्के बैटे, तो आए, must enjoy करते हैं, जब अस तरीक से, अच्छा बैटा, due point पे कैसे calculations होंगे, bubble point पे कैसे calculations होंगे, last drop of liquid कैसे निकालेंगे, first bubble formation कैसे निकालेंगे, वो धिरे धिरे step by step सिखाओ, आगे आगा, तो पहले step by step सारी चीचे सिखते चले जाओ, dairy milk आपको पता है ना, उसके basis में आगे बढ़ते जाएंगे, सब कुछ आता जाएगा तिरे-देरे करके, ठीक है, तो बढ़िया से द्धान से देखते चले जाओ, चलिए, देखे, अभी आपने बैटा क्या किया था, अभी आपने जो, प्र लिक्विड वेपर एकलोग्री आपको रिपरजेंट कर रहा था, कर रहा था कर रहा था कर रहा था और यह लिक्विड से वेपर जा रहे तो बैपराजेशन, फिर करनरशेशन, वेपराजेशन यह आपको पता है, उपर वाले फॉर्म को हम क्या बोलते है, अच्छा इसको यहां पर जो होगा region में sub cold liquid होगा, यहां पर जो होगा region में superheated vapor, उसके बाद आती ही temperature graph के, तो temperature के मतल़ तो यह चीज में आपको exactly कैसे होता है यह आपको पता है यह मान के मैं चल रहा हूं उसके बेसिस में आगे बाट रहा है तो एक चीज बता हो अगर यहां पर वेपर पेशर ज्यादा है तो अगोपने बाट यहां और इसका बॉतिक्स कम है तो ज्यादा हो कि आए कि ऐगी आपको पैसे कशव कने है तो इसका बाट'd पाटि का आपको अभागर पट्यूपने आपको कि यहां पर सब उल्टा होने वाला है पता क्या उल्टा होने वाला है अच्छा इसको तरीका क्या है लगता सबीद Salih सबीद Salih में परते वाले वाली समस्से कि निचे वाले रेंज वाली हिए तो तेमपरेंचे चाम होगा और यहां weeper ऐझा रहें तो क्या होगा वेपर पर आएगा और नीचे वाले फह में दूसरी इंवर्ण हो गया तो बढ़ा दो को यह जस्ट इनवर्ट हो गया कानी समझे just यह इनवर्ट हो गया अब लुट अब इसका बताब इसका बताब अब यहां पर जो फेपर होगा एट फीर गवेट कर दो यहां पर लिक्विड अब आपका सिटुरेशन आथा है तो यहां पर बताब वेपर है मालो यहां पर वेपर है तो अगर आप वेपर से लिक्विड में जाना चाहोगे तो फिर से टाइलाइन खीचोगे कि ने खीचोगे इस तरह से यह देखिए यह उपर वाला वेपर और यह वाला लिक्विड होगा देखो जैसे लिक्विड से वेपर वेपर से लिक् तो नीचे वाले पॉइंट वाले पॉइंट कौन से पॉइंट होगे, अभी तो सिर्फ यह बता रहो, अभी के इनके कल्कुलेशन तो आप देखेगा, ऊपर यहां पर हर जगे लिक्विट है, तो यह उपर वाले पॉइंट क्या होगे, डिव पॉइंट होगे, और चुकि य आपी कर्व समझ हों के धाहित कि क्या तरीक जातर है तो वहीं सारी जिए सब्ड़र देखो ये वहीं आपर लिह रोगगा है वेपर लिक्यूब्यम में Kobe hp मिक्षर है आपके पास वेपर लिक्विड का मिक्षर था यह आपके पास बैठेग वेपर लिक्विड का मिक्षर आपके पास था होता जाएगा वही बेरकाहिने का मतलब यह है तो मिक्षर एट इच पोजिशन चेंजेज तो इस नोट कॉंसें नहीं हो सकता क्योंकि हर एक सिस्टम में से जब दूसरे सिस्टम में जाते हो है तो यहीं पर आप लिख लो कि तीए नोट लेस देन टीपी नोट पड़ा है इनवस्टि रिलीशन रिलेशन ने तो यह चीज यहां पर है क्लियर हो गया अब आगे देखूं तो यही चीज ग्राफ मैं आपको यहांपे समझार जाए तो बिटा अब यह ग्राफ हम डिरेक् याद करो, आपने X से स्टार्ट किया था, यह X था, फिर X से आपको क्या मिला था, Y मिला था, तो बता यह वेपराईजेशन हुआ कि नहीं हुआ, फिर आप देखो यह वेपर है ना, देखो ऐसे लिखते जाओ, यह लिक्विड और यह वेपर, तो लिक्विड से लिक्विड यहाँ पर भी टाइलाइन यही होगा अब बताओ फिर वेपर से अगर अगर आपको लिक्विड आना तो कंडेंसेशन करना होगा कि नहीं करना होगा तो अगर यह वाई है तो इसको अपने एकस वन बोला था याद करो फिर से वेपर लिक्विड उकलूब्रियम की बात अब यहाँ पर इधर जाओगे तो फिर से लिक्विड से वेपर जाओगे वेपरशाइशन फिर यह यहाँ पर लिए वेपराशाइशन समझेरोगे ना फिर हीपरशाइशन अब यहाँ पर, चुक्fle क्या था? एकस टू था था? बदो यहाँ पर आपको ईसका क्या मिल Millلا र पिर आप नीचे आऊगे Bendence करोगे यहाँ पर वता बताओ यहाँ पर एक चल्टू ए तो यहाँ पर खतरी मिल जाएगा और खतरी किसके बराबर होगा दो पयाड़ाश्य के पी प्रॉडबर होगा ऐसे पर करके आप आगे वर्टे जाओगे आपको यहाँ पर पर और ए बिल जाएगा क्या बेटा अब समझ गया हो क्या कहानी है मुझे लगता कि आप वो प्रेशर वाला समझने से टेम्परिचर वाला भी आप तुरन समझ गया होगे कोई दिक्कत वाली बात है नी बेटे तो पूरा का पूरा अब यहाँ पर समझो बेटे यहाँ पने पहला सिस्टम लिया था न जिसमें इस तरह का आपने सिस्टम लिया था न बेटे इस तरह का यहाँ पर A और B दोनों थे यहाँ भी A और B था यहाँ पर दोनों एकलूब्रियम पर थे यहाँ पर X था और इसका Y था याद है ने बिटे तो यह X और Y आप देख रहो यहाँ पर यह X है और यह आपका क्या है विटे Y है इस इने बिटे इस एक्स यहाँ पर यहाँ पर यह देखो Y है है ना वई यह Y है यहां पर प्रोल्र पिशर की बात करें तो यहां पर पिटी था यहां पर पिटी था यहां पर फिर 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 फ Y4 T3 होगा BIG.. अब जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जा रहे हो то T गड़ता जा रहरा है 开始 decrease away protocol cambacm जारह है जड़ा चेक करोनOW क्या отдельकT4 सबसे ज्यादा था फिर PT2 था फिर PT2 था.. फिर PT1 था.. फिर PT था.. जातकरो कुछ इस तरह से था.. तो भाट्या.. अगर vapor वेपर पिशार वोलिंग पॉइंट में क्या रिलेशन है इन्वर्स रिलेशन है अब आप देखो हर चीज को समझो वेपर पिशार ज्यादा है तो बताओ इसका T4 वोलिंग पॉइंट सबसे कम होगा फिर T3 उससे कम पिर T1 उससे कम फिर इस तरह से तो आप बताओ देखो आप नीचे जाते जा रहे हो तो नीचे आ रहा हो मतलब तेमपेचर कम हो रहा है तो वोलिंग पॉइंट कम होता जा रहा है तो देखो T4 सबसे कम और देखो T1 यह सबसे जादा है तो इस तरह से बढ़ा पूरे ग्राफ को इनलाइज करो तो यहां पर रेड वाले को दो को अब यहला वाले कि मया खिया है तो ऊपला ग्रू यहां ना लू भाले को यहां पर क्या भूं लाग्या है क्योंकि लिकूट के लिए सारी काहणी तो क्रीका जाल और just जा देते हैं आपको, मजह आ रहा है ना बिटे, समझ रहो ऑना बात को कैसे कैसे क्या, यह तो कैसे, simple, तरीका समझ गऊ, तो यह ती भी नौत है, यह ती नौत है, साब साब मने बना के आपके आपके सामने दिया, यहां से यहां गहा देखो देखो नीच अवरा लिक्विट था यह वेपर था तो तो कि यह क्या हुआ विपराज़ाशन कंडनसिशन विपराज़ाजाशन खंना सिशन गया बताओ इस particular point पर, इस mixture का कुछ न कुछ boiling point होगा, that is T1, फिर का कुछ boiling point होगा, that is T2, फिर इसका कुछ boiling point होगा, T3, फिर इसका कुछ boiling point होगा, T4, और यह सारी condition व I have nowichen session आपको अभी समझा रखी है, यह सारी चीज़े मैं आपको बता रखा हूँ, यह भी मैं आपको बता रखा हूँ, तो finally आपको pure A मिल जाएगा, तो boiling point के बारे हम continuously decreasing, जब आप liquid से वेपर की तरफ जा रहे हो, तो boiling point continuously क्या हो रहा है, decrease होता चला जा रहा है, और यह हमने आपको प्रूब करके भी दिखा दिय यह को T1 सबसे ज़्यादा, T4 सबसे कम, T4 सबसे कम, नीशे आने पर temperature कम हो रहा है कि नी कम हो रहा है, तो आप यह ग्राफ भी समझ गए बैटे, आप यह ग्राफ भी समझ गए, अब आते हैं कुछ और चीज़ों को समझने कोशिस करते हैं, तो next part is vapor liquid equilibrium, अब यहाँ पर हम calculation क करें किस तरह से bubble point, dew point calculate करें, तो मुझे लगता है कि total pressure versus xy समझ गयो, graph क्या है, क्या है condensation, क्या है vaporization, किस तरह से आपका fractional distillation होता है, ऐसे temperature versus xy में ग्राफ में अभी आप सारी चीज़ा समझ गयो, क्या relation है दोनों में, कैसे total vapor pressure change हो रहा है, कैसे total boiling point से विक्षर का change होता चल जा रहा है, कब क्या condensation, कब क्या vaporization, अगर आपको equilibrium की बात करने, तो आप tie line खीचोगे हमेशा, चाहे हो txy का graph हो, चाहे हो pxy का graph हो, आपको हमेशा क्या करना है, tie line खीचना है, बोलो विटे, कानी clear है यहां तक ना, कानी clear है यहां तक ना, तो अब और एक must जबदस section में और पूरा process हम आपको आप करके दिखा रहे हैं, अब actually में जितना भी आप समझे है ना अब उन सारे concepts को लगाने का time आगे है, उन सारे concepts को और तगले से समझने का time आगे है, तो अग्दम जबदस तरीके से देखना, मैं आपको समझाने कोशी करता हूँ, एक एक करके vapor liquid equilibrium, क P0 by P0 into XA by XB, Y or YB क्या है, mole fraction of A and B in vapor phase, X and XB क्या है, mole fraction of A and B in vapor phase, और P0, Pb0 क्या है, vapor pressure of pure A and B respectively, और इस particular composition पर अगर आपको total pressure निकालना है, क्योंकि अब बदर एक particular composition पर total pressure भी होता है, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ total pressure भी होगा, तो वो अगर आपको निकालना है, so either you can use this formula P0 minus Pb0 into XA, तो XA आपको पता है, plus Pb0, either you can use this formula, 1 by Pt equals to YA by P0 plus YB by Pb0, और YB को यहाँ पर आप 1 minus YA भी लिख सकते हो, जैसा आप चाहो, 1 minus YA भी लिख सकते हो, और यह particular system के equilibrium के लिए यह format आप यूज कर सकते हो, particular system के लिए आप यह पुरा-कपुरा format आप यूज कर सकते ह आपके सामने हैं, तो कभी भी अगर आप tie line खीचे, एक equilibrium आया है, तो तुरंत आपके माहिन में यह formula, एक particular tie line के लिए आपको यह formula आपके माहिन में तुरंत आजाने चाहिए, इतना मैं बोलना चाहता हूँ, total pressure आप यहाँ से निकाल लो, यहाँ से निकाल लो, YA, अच्छा पीन होना है, तो इसमें से अगर एक छीच पता है तो दो दोसी अपने अपता चल जाएगी, तेहां से Y, यानि कि अगर आपको मैं आप से बोल दो, एक छोटा सामिया पर करके दिखाना चाहता हूँ, let, let, XA is 1 by 2, find Y and YB, simple, मुझे यह बताऊ, क्या निकाल सकते हूँ, पै दिया हुआ है पिय नॉट इस फोरंड्रेट एमेम एफ एज जी एंड पी बी नॉट इज टू हंड्रेट छोटा सा चीज है बट यह जरूरी है तो कि आगे बहुत मजाएगी यह दिया हुआ है तो पाटाँ अगर हम यहां पर इसको या बाई भी निकालें मतलब देखो आप पाटाँ आजाएगा तो आपको यह पता हो गया यह पता हो गया पी नॉट पता है यहां पर यह जो लिखुड ए और भी उपर गया है वेबर फेज में क्या उनके मॉल फ्रेक्शन एक्कुल्ब्रियम पे निकाल सकते हो गया यादे ना यह वही है जो आप टाइलाइन किच तो यहाँ पार अगर X से है, तो यहाँ पर वाला क्या है ? प्रेशर वर्चिस से X से की एक्स वाई की बात कर लाएक अपर वाला क्या थविट था लिकविट था नीच व stubborn वेपर था तो वेपर के लिए यहाँ आन में वाई होग तो यह आंस। घॉuks तो यह आपकी टाई इस भी य, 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 उप को आप से रेट कर सकतों कि नहीं कर सकते हैं नियुक्तों चोड़ सकते हो अगर य, जू य, य, यू निकाला तो पैनों कितना आपका यू जो यू पसकते हो न थो है एक बाइ एक से बीदेटा हाफ है इक स्वी भी हाफ है तो यह कट गा यहां से 4 यब आपका 2 आ गया तो इसको एसे भी तो लिख सकते हो ना, y a, और y b को आप 1- y a लिख सकते हो, is equals to 2 कर दिया, इसको उधर ले गया, multiply कर दिया, so y a equals to 2-2 y a, तो यह इधर चले जाएगा, यहां पर अपका य यहां पर आपका य batस बता हमें, वो कितना आ गया, तो using this concept you can find the composition of whippers in equilibrium तो अगर आपको XA पता है और PNOT पता है तो आप उस पर्टिक्लर टाइलाइन के लिए आप य भी निकाल सकते हो या फिर अगर आपको YA पता है तो उस पर्टिक्लर टाइलाइन के लिए आप XA और XB निकाल सकते हो क्या यह बात समझ गयो बैटे आप क्या क्या यह फिर से कम इन बॉक्स में यही पर तुरंत रोके मुझे बताना हो आपको PTA जाएगा या फिर XA आपको पहले से बता हाफ है यहां डाल दो PTA जाएगा का नहीं समझ रहो न तो टोटल प्रिशा इस तरह कि आपको यह सारे कल्कुलेशन के लिए आप कर सकते हो चले पाल प्रिट एक पर्टिक्लर टाइलाइन पर हम कैसे कल्कुलेशन करें आपको आगे हम दिखाते है आगे बढ़े चले वेपर लिक्विड एकल्प्र इंट जिसका था इंतजार वो घरी आ गई जिसका था इंतजार वो घरी आ गई कि अब होगा फर्स्ट बबल कभ होगा लास्ट डॉप अफ लिक्वीड अब सब कुछ ताइलाइन कभी भी आए तो आप वह फार्मुली जो मने बताए क्या था य ऐ य रय वाइ वाइ डिवा इक दम मैंने भी वाइव अन्ट बन करो और बोलो वाइए वाइव वाइव एक्वे एक अप्प्वेड नोट इन्टू एकसे वाइकसे बाय एकसे बाय एकसे बाय थिवाइज पीवेंट ऑना अब लिक्विड एकलूब्रियम and concept of dew point and bubble point अगर हम pressure को देज़री decrease करता जाए तो पटा हमारे पास एक system है मालो उसके अंदर पूरा का पूरा क्या भरा हुआ है लिक्विड भरा हुआ है लिक्विड भरा हुआ है एक system के अंदर थोड़ा से यहीपर समझो फिर आगे बात करे हैं मालो पेट हमारे पास यह system है इसके अंदर और इसमें यह piston लगा हुआ है इस तो प्रिशर डिक्रीज करने का बतलब क्या कि पिष्टल उपर जाएगा अगर पिष्टल उपर गया तो फिर लिक्विड प्रिशर इंक्रीज करने से क्या होगा मालेकुल्स पास पास आएं पिश्टन यहाँ चला गया तो बड़ा बताओ यह लिक्विड वेपर में अपनोट होगा प्रेस्टर डिकलीचन से मालेकुल्स दूर दूर जाएंगे वेपर में अपनोट कोगा अल्टा सोचो कि अगर इस प्रेशर को इस लिक्विड को नीचे लाए तो मालेकुल सपास पा you can imagine this one चलो अब आता है तरीका जरा ध्यान देना और गौर फर्मना ये लिजे जनाब तगड़े से समझना कोई भी दिक्कत हो तो मुझे तुरन मतलब बताओगे क्या मतलब दिक्कत होने नहीं देंगे छोड़ो दिक्कत होने नहीं देंगे छोड़ो उस बात को चली अब सु अब बाताओ अगर थोड़ा सा प्रिशर को डिक्रेज किया तो टेंडेंसी क्या होगा कि लिक्विड किसमे जाना चाहेगा वेपर में तो बटाओ जब कभी भी लिक्विड से वेपर बनता है थोड़ा एमिजिन करना आप पानी को रखदो अगर आप टेंपरिचर से रिले पानी को डखके देखें ऑर बनें पहला बनें देखाए नहीं बने देखो यहाँ को जैसे थोड़ा सा अ प्रिशर करोगे तो पहला बावल फॉरमीशन हो जाएगा कि नहीं से और बाल बन गया तो ओई वेपर है बबल बन गया तो यह क्या वेपर है समझना बात को अभी इ बना के नहीं बना और यहां इसका मतलब यहां पर यह वेपर है वेटा यह लिक्विड है किया यह दोनों एकलोब्रियम पर आ गए हमने का थे ना कि अगर एग भी वेपर होगा एग भी बबल होगा तब भी वेपर प्रिशर होगा और लेट यहां पर जो टोटल वेपर प्रि यह लिख दू, इस is composition of, या more fraction, composition of first bubble, इन विपर, नहीं क्या बताओ बिटा, जो y आएगा इसका, यह पहली bubble तो बना, तो y है क्या होगा, composition of first bubble, अरे भाई साह, एक हा, इसके अंदर, इसके अंदर, जो कि a और b दोनों जारा है, तो y है, और इस तरह से y भी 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 आप बोल सकते हैं, किसे एक को लेकर चलेंगे, अब आपने क्या क्या है, कि फिर आप pressure decrease करते जारों, तो liquid vapor में convert होता जाए, आप सुनना ज़रा सा, अचा, अचा, पेटा एक शी बताओ, यहां पर एक शी और देख लो, अभी हम रताया था ना, कि दोखो, यहां पर आपका, x a x b है, यहां पर y a y b है, तो मैं बताओ, यह equilibrium आया है कि नहीं है, equilibrium के लिए tie line, और tie line अभी इसन दिखाएंगे उसमें, equilibrium के लिए आप यह formula यूज कर सकते हो कि नहीं, y a by y b cost to p a not by p b not into x a x b, x a पता है तो x b पता हो जाएगा, अभी color ता यहां p a not p b not आपको given होगा, तो कि आप यहां से y a और y b निकाल सकते हो, yes, अब आप total pressure निकालना है, तो आपको y a y b पता चल गया, you can use this formula, यहां से आपको p t मिल जाएगा, चलो, अब यहां तक बात, तो पहले bubble की बात होगी, अच्छा यह एक यह समझ लो, बाकि आगे हम फटाक से आपको समझाते चल और पहला bubble बना उसका composition y a y b है, अब उसका निकाल सकते हो, so this is y a and y b, y a and y b, i say below, it's composition of first bubble, in paper form, चलो, अब अगे बढ़ते हैं, अब क्या करता जा रहो, pressure decrease करता जा रहो, pressure decrease करना मितला, पिश्टन उपर जाएगा, क्योंकि जाब pressure increase करता हो, पिश्टन नीचे आता है, पिश आएगा, कि last drop liquid का बचा होगा, जो वेपर में, तयानी सारा का सारा वेपर करनोट हो चुका होगा, बट एक ताइम तो ऐसा आएगा, कौन सा टाइम आएगा बेटे, लो वो टाइम आगया, वो आगया, अरे वो आगया, देखो, आगया, क्या, टाइम आगया, तो पिश्ट आएगा, अरे समझो वाई, एकस बी डाइस, कमपोजीशन ओफ लास्ट डॉप अफ लिक्वीड, अभी सब समझाते हैं, बोलो ना बेटे, अरे बोलो ना बेटे, एकस बी डाइस ही हुआ के नहीं हुआ, और यहाँ पर, जब वेपर में जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, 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 तो क्या आगे न अब भी फॉर्मली लगा सकते हो क्या क्या लगा सकते हो बता? YA dash कैसे? अभी ग्राप से समझाते हैं? देखेंगा क्या जहांसे अपने सुरू किया था अभी आपको clearly समझ में आएगा, तो यह एक सब्सक्राइब से समझाते हैं, इकोस्तु क्या होगा, पी नोट भाई पी नोट तो ही रहेगा, और यहाँ पर एक सब्सक्राइब पता ही है, और फिर अगर आपको यहाँ पर टोटल पेशार निकालना है, यू केन यूज बाई प अब सुनो, अब इस चीच को ग्राफ में दिखाएं आपको, जिरह देखिएंगा, मौर फेक्शन कितना था, एक से था, यह प्रेशर का एक से तो प्रेशर डिक्रीज करने का बतलब नीचे जाना, मैं यह रो बना दू पहले, तो अब बताओ यह अगर प्योर लिक्विड ह प्योर लिक्विड वाली जगह पर कहीं होगा, चले यहां पर, अब समझना कि पहला बबल कब बनेगा, पहला बबल कब बनेगा, तो जब आप नीचे की तरफ आना शुरू करोगे ऐसे करके, तो मुझे आप यह बताओ, इसका मतलब नीचे आने का मतलब यह प्रेशर का ए और नीचे आए, तो क्या बेटा, लिक्विड वेपर में का नोट हुआ यहां तक, नहीं हुआ, नहीं हुआ, यह पूरा पूरा लिक्विड जोन है, फिर और नीचे आए बेटा, क्या लिक्विड वेपर में का नोट हुआ, नहीं हुआ, फिर आप इस पॉइंट पे पहु जैसे इस point पे पहुचोगे बेटा, फिर vaporization की बात होके, यहां पर equilibrium की बात होके, कि निया दगोई टाइलाइन आ गया आगया आगया टाइलाइन, इधर गया आप, तो liquid से vapor गया, तो बटा बताओ, यह अगर X से है तो यह हो जाएगा, तो देखो, यह अगर X से है बेटे, त बेटा बताओ, यही तो formula अपनी style line के लिए योच किया, यही तो formula अपनी style line के लिए योच किया, और यहां पर जो pressure होगा, that will be PT, देखो यह, तो आप यहां से निकाल सकते हो, अब बताओ बताओ यह यह है, वो क्या है, वेपर में हो की नहीं हो, तो इसका मतलब क्या यह यह यही बला हुआ यह, first bubble, अरे भाई साब, first bubble, first bubble, first bubble, first bubble जना, first bubble, oh, bubble point है यह वेपर वाले, चलो, ठीक, चलो, यहां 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 समझ गया आप, फिर क्या किया आपने, सुनना जरा साथ, अब आप और pressure decrease करोगे, yes, और decrease किया, और pressure decrease किया, और decrease किया, और pressure decrease किया, और pressure decrease किया, तो जैसे आप यहां पर पहुन रही होज़ों रहा धेड़ TP आप समझ में आया similarly y b d x b के बराबर होगा आप सुनो जरा ध्यान से सुनो यह जो आया यहाँ पर last drop की बात होगी पर अभी यहाँ paper की बात हो रहे है पर द्रॉप तो liquid form में होता है तो अगर आप drop की बात करो कि तो आपको liquid line में जाना होगा liquid line तो यह तो आपको फिर से एक tie line खीचना होगा आप देखो ना इस equilibrium के लिए यह last drop of liquid है बेटे यह last drop of liquid जो है इसके लिए इस equilibrium के लिए tie line खीचोगे की ने खीचोगा अब liquid वाली line पे जाओगे और जब liquid वाली line पे जाओगे तो इसको एकसे रिपलिजन करते हो तो तो दाट वी एकसे डाइस तो बताओ यह एकसे डाइस है तो यह एकसे डाइस होगा और यहाँ पर जो प्रेशर होगा यह इन सबको इस graph में गुषा दिया कि नहीं पुषा दिया बताओ अनन्द आ रहा है कि नहीं आ रहा है सची बता रहा है क्योंकि आगे यह केसे समफड़ा वाट एक्दम तैजी से काम कर देंगे और इंजोई कर रहा हो ना ने पैपनोंति से कर देंगे बताओ यह स समाझी फेटाइस तो आपको पहले से पता संवाट seulement को रहे से अ के यॅज अगइगा । न न करु घ्रैफिकलिए देख लो डाइग्राम से देख लो कैसे देखो बत्चे की जान लोगे किया कहानी क्लियर आपको समझ में आगे चल अब आगे बढ़ते हैं बिदाउट वेसिंग टाइम वेपर पेशर वेपर लेक्विड एक्लूब्रियम एंड कॉंसेट अब दूपॉइंड बावल पॉइंट है ना टेंपरेचर डिक्रीजिंग टेंपरेचर डिक्रीजिंग है या फ इसका बता अभ है तो ये हम नहींट कर समझते हैं यहां पर और लिकविड फर्म में लिए थीय को बैबर मैं कर्ते हैं चलते हैं अब यह क्या कर लिया अब आप क्या वह करोगे पिष्ट्रोंर निचे लागी तो फेड़ाकए इंक्रीज ऊगई तो प्रेशर लिए प्रेश कर गए अब सब्सक्रा पूरा का पूरा बेपर है बेपर अब्सक्राइट है जब लिक्विड में convert हो रहा होगा तो जब पहला drop liquid का एक time ऐसा आगा ना कि first drop of liquid बनेगा भाई पूरा का पूरा vapor है अब आप high pressure apply करते जारो करते जारो एक time तो आएगा ना कि पहला liquid बनेगा तो first drop of liquid बनेगा अरे भाई साहब तो देखो आपने क्या किया वही तो यहाँ प यहाँ पर फिर से liquid और यह जो first drop है और यह जो vapor है इनके बीच में equilibrium आएगा और अगर equilibrium आया तो tie line की बात होगी सब बात होगी तो आप वही वाला formula सी दे y a y b अब मालो इसमें से कोई एक चीज पता है आपको y a पता है तो y b आ जाएगा p not p b not given होगा तो यहाँ से x a x b निकाल सकते हो कि और वही x a और x b क्या होगा composition of first drop of liquid अब यहाँ पर last drop की बात करते यहाँ पर first drop तो यहाँ पर जो आप प्रिश्न को नीचे लाता रहा एक पर लिप्र लिप विए विपर लिक्वीड में कन heights yeah यहीं तो एक ताइम अश्छा से जए गए बतलं लास्त फेपर बंचा होगा ज W.क. ल Ichi सबस्देश यहाँ पर बिटे आपका क्या हुआ लास्ट बबल अफ यह है लेकिंट इस कंपोजिशन इस य य बाइस बोलो न बिटे तो यहाँ पर जो लिक्विड होगा उसका एक सबस्दाइस और एक सब्सदाइस बोलो न बिटे अभी ग्राप से सम्झाते हैं और चुक यहाँ XA' YA' XB' YB' की बात है तो again you can use this formula और अगर यहाँ पर total pressure PT हो चुका है तो PT' निकाल से तो using this formula कानी समझ में आ गई कि pressure increase करने से क्या होगा decrease करने से क्या होगा तो यहाँ पर यहाँ पर यह डाइस यहाँ बाता है इतना detailed discussion बेटा बताओ कहीं कहीं नहीं मिलेगा मैं बता रहूं आपको क्या है बेटा this is composition of last bubble of paper कि आप 10-15 याप फीर नहीं भी कर सकते थे वह question आप आप seconds में करने वाला है चलो अब इस्टार करते हैं आपने प्योर वेपर से लिया था वैटा कहानी सुरू किये थी, आपने कहानी सुरू किये थी, प्योर वेपर से सुरू किये थी, इसका composition y a and y b होगा अब धिरी दिरे दुख criticism द्मसें अपर क्या है कि अभी बताओ ओ वेपर क्या लिक्तित अब भी एक आ यहां यान भी भी गपर है यहां भी ए बेपर है और जैसे पॉइंट पे पहुँचे जहनाब जैसे इस पॉइंट पहला drop of liquid बनाएगा, चुकि liquid है तो आपको liquid की line पर जाना होगा, तो यह आपकी liquid की line है, tie line, और यहाँ पर आपको x से मिल जाएगा, और x b मिल जाएगा, और यहाँ पर बात समझ रहो ना बटे, कहानी समझ रहो ना बटे, कहानी समझ रहो ना बटे, तो यहाँ पर आपको य मिल जाएगा और इस particular tie line के लिए देखो y a y b x x b अब y आपको given है let y आपका 0.5 given है p a not given है let suppose आपको 400 p b not given है बेटा suppose let आपको 200 तो बताओ यह सारी values यहाँ पे डाल के यहाँ पे डाल के बताओ ना बेटा y a पता है 0.5 तो y b यह भी 0.5 हो जाएगा यह पता यह पता है बेटा तो क्या आप यहाँ से x a और x b निकाल सकते हो तो क्या आप यहाँ से यह वाला जो point आया यह वाला जो point आया क्या बेटा first drop of liquid होगा बोलो बेटा is it first drop of liquid आप समझो ना बेटा आप concept में और बता बेटा कैसे समझाओ मैं आपको फिर आप और परशर डिकीश करते जारो बेटे जब और परशर आप डिकीश करते जारो बेटे तो क्या हो रहा रहा जरा बताओ जना आप परशर डिकीश करो दो sorry pressure I am sorry and I must be sorry to say sorry अधर प्रिसर इंक्रीश करो इनकीश करो इंकीश कीश मत्री pent-बताब बताओ इंक्रीश कर ओँवेg तो जरताओ बताओ वेपर फिर से लिखिविड में कनोट होगाamento बोलो ना वेटे लास्ट बबल अच्वकिये लास्ट बबल बचा है तो बबल टो वेपर में होगा वेपर के लिए आपको वेपर की लाइन में जाना होगा अगर यह x से लए इस y के बरावर होगा similarly x से लिए के बरावर होगा देखलो इस line से सब चीज है बहुत detail दा चुका अब बताओ क्या आप इस tie line के लिए यहापर y a' and y b' बताओ और यहाँ पर x a' और x v' होगा अब बताओ क्या again आप यहाँ पर यह जो composition आएगा यह वाला composition यह क्या होगा बताओ क्या यह composition of वेपर की बात करें 분들은 हम यहाप पर जा रहें ना बटे इसलिए भाइपर की लाइन में जाना होग representing य Chi वोगा। जो को कि वाझसुन सब्सक्राइब का मैं किस्क अब इस और वोगा यह यह पर निकाल करें पाईयॅए है। पीटी डैस यहां पर आपका पीटी डैस होगा यहां पर आपका पीटी होगा तो बटा बताओ पीटी डैस निकाल सकते हो कि नी डैस यह उपर लगा लो क्या करते हैं जनाब आप ऐसे काम आप न क्या करें पीटी डैस अप पीटी डैस निकाल सकते हो तो बढ़ता हो, यही सारे काम हम क्या temperature के case में कर सकते हैं, चली वो भी करते हैं, छोड़ेंगे, कुछ नहीं जनाब, छोड़ेंगे, कुछ नहीं, तो मुझे लगता है कि आपको यहां तक कहानी क्लियर हो गई, यहां तक कहानी क्लियर हो गई, चली अब ज़रा देखे, वेप temperature कम करोगे, तो वेपर लिक्विड में कनॉट होगा, टेमड़ा होगा तो लिक्विड वेपर में, इसका मतलब यहां पर जो आप temperature decreasing की बात करने जा रहे हो, इसका मतलब आप vapor mixture लेने जा रहे हो, यहां पर आप vapor mixture of A and B लेने जा रहे हो, हर तरीके से सारे गरफ किसी भी तर सब्सक्राइब करने कोशिच करेंगा और पहला ड्रोप लिक्विट करने कोशिच करेंगा यह लिजे बन गया, फर्स डॉप ओफ लिक्विट, आप मैं लिखूंगा नहीं, समझगो ना, फर्स डॉप जिसका XA और XB composition है, यहाँ पर वेपर है, यह लिक्विट, यहाँ पर वेपर और इनके बीच में क्या आजाएगा, यह आपका Y and YB है, और यहाँ पर टोटल पेश जैसे मैंने आपको भी प्रेशर में समझाया, पट यहाँ पर टेंपरिचर की बात करके देख लेके, अभी ग्राब भी दिखा देता हूं अपको, फिर आप क्या कर ओर टेपेशर घट आते जारो, तो यह लिक्विट में होता जा रहा है, लिक्विट में कर्मोट होता जा अभी जो भी पर है इसलarti कि ये जुआ है जो यप्र है इसका यय से य्विट आप यह लिक्विट है उसका छृर्शन किया है घटा एकस भी आप अपको यह टो टोटल पेशर जो है, वह पिक्त यरी आप थाट कर यहां पर सरोश करक आप यहां से वैटर भी जारो, एक जना काल सकते हूं कि नहीं काल सकते हैं, तो What Will Be Why A Dass and Why W अबाति यूपर नीची ौकोल लेक्विटर होगा यह कहां से स्टार्ट किया था अपने आपका वाली यहा पे जोंकि वैपर हो डूप इसली जगा यहां उपर नहीं बना नहीं बना नहीं बना यह बना धूब नहीं बना नहीं जैसे आप यहां पे पहुचे, यह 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 भी है, जैसे यह पे पहुचे, तो क्या बेटा, पहला drop liquid का बनेगा, क्या first drop liquid, और चुकि liquid का बनेगा, तो तुरन टाइ-लाइन खीचोगे, और कहां चले जाओगे, यह x यह फिर x भी हो जाएगा, यही आपका क्या होगा, composition of, what आया है क्थो पाना ज़िला थो क्या बदह्या बांट पाना ग्राटस फस्टरपस है कि इस पालेलेशन अधे करों या ए नकालोगा या इस से लोगत यान से एक ऑर एक सेपुमिंगने धी करें जाएगा चलिए फर recommendations, optimism करते जारो चाल या邊 करते जारो और टेंपर्परिफिर कम पर्तर करते जारो और समोGO और सम करते जारो और लिकृड मेई एसा टाइमें कॉझ ca यह सा है कि लास्ट बबल भचा होगा उसिट लास्ट यॉबल यहां पर कि मैं लेंत यहां पर जो computer है भी तो कुणट वाली लाइन पर होना एक उसी डैस है तो लास्ट बबल का केपोजिशन वेपर में निकालने लिए तया से यहां जाना हमाई तो यह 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 पर يपना वाईबी वन होगा एक उसे बना एक च्थ होगा यह जो प्रेशर होगा PT होगा यहां पर जो टेम्परेचर होगा कुछ T होगा और यहां पर अगर इसको T1 तो यहां पर जो बॉइलिंग पॉइंट होगा टी 2 होगा शुमझ रहा बटे अब उच्छा बताओ बिट इसके लिए इस पाटिक्लर पॉइंट के लिए यही वाली चीज त अब यहां पर जैसे आप पहुंचोगी बेटे तो वेपर हमें पहुंच गए की न कोई अधू इसे आपा लास्ट आप ने डैस क्याUNG निकाल सकते हो प्प्ट ठीज सकते हो जो डिशा वह फी निकाल सकते हो जो चय यहां वह फंच कर सकते हूं, वह फंचानि है consistent तक लिए तक लिए चैनल करेंगे आप एक तरीके से अगर्दा करोगे आप तो तक लिए बने कर रहे हो तब यहां पर क्या लेने जारे ओजना आप क्या आप यहां पर प्यूर लिक्विड यह प्यूर क्या बोलोगी आप यहां पर लिक्विड मिक्षर बोलो तो जब होता है जब सिंगल होता है लिक्विड मिक्षर औफ A and B यहां मैंने क्या लिखा है यस बिल्कुल सही लिखा है एक दम correct लिखा है अब जब आप heat temperature बढ़ाने जाओगे तो यह liquid conversion vapor में शुरू होने लगेगा आईए आईए जनाफ गौर फर्माईए यह लिजे अब देखे आपने क्या किया तो liquid mixture A and B is taking चले आपके पास यह है अब liquid है तो X A और X B है अपने X A से start किया इसका कुछ value दिया है 0.5 भी लेते है लेक P A not दिया है 500 mm H G P B not दिया है आपको 250 mm H G जएले जएले ठीक है age mode गो लटाटे P A not देखो ज़्यादा है ठीक है और अगर उल्टा हो जाता P B not जाता होता तो P B more volatile हो जाता अब बताई होते आपने इसके heat करना शुरू किया तो liquid vapor में करवार करने कोशिच करेगा temperature बढ़ा रहा हो एक time में ऐसा आगा कि पहला bubble बन जाएगा ये लिजे बन गया भाई पहला bubble बन गया भाई पहला bubble जाले जाएगा फिरस्ट बबल तो इसका composition y-y-b तो यहां पर है liquid यहां पर है vapor आ गया equilibrium इसका क्या है x-a और x-b है इसका क्या है y-a अट य-b है वाई-b है बढ़ा क्या होगा composition of first bubble वाई एंड वाई भी क्या होगा composition of वेपर when first bubble is formed वेपर बोलो न चनाप कहानी फिस आप temperature बढ़ाते जाओ रहे तो लिक्विड बढ़ाते जाओ रहे तो एक टाइम तो ऐसा आएगा ना बेटा कि जब last drop liquid का बचा हुआ रहेगा यह आपका last drop of liquid last drop of liquid वेटे और इधर है वेपर दोनों रहेंगे equilibrium पर यहाँ पर राइट और last drop of liquid का composition list x a dash और x b dash है वेपर का जो है composition of last drop of liquid वोलो ना पिटे और यहाँ पर आप फिरसे वही y a dash by y b dash equals to p a not by p b not into x c dash by x b dash से लगा सकते हो और यहां से आप और रेंज से लिट यह देखे एक से शुरू किया तेपरिचर बढ़ाना तो उपर जाना पड़े कि तेपरिचर बढ़ने के उपर गया क्या लिक्विट वेपर में कनौट वा नहीं हुआ क्या लिक्विट वेपर में कनौट वा नहीं हुआ नहीं हुआ जैसे यहां पर पहुंच is composition of what first bubble तो फिर्स्ट बबल का composition हो जाएगा तो बताओ न ग्राप से डाइग्राम से कैसे समझाना है जैसे समझाना है सब तो बेटे आपको समझा दे रहा हूँ अब बताओ बेटा बच्चे की जान तो नहीं लेना है न आपको तरफ फर फर स्ट बहनonnaise अच्छा वेपर की लआन में है क्यों जा रहे है क्योंकि वेपर का मतलब वेपर की लाइन में की जाना होगा जहां वेपर हो अ इसलिए आम इतार साय रहें चले गए फिर हम आपने और हीट करना شू किया और उपर गये लिक्वड वेपर में Snout ऐब तो आप लिक्विट की लाइन में जाना होगा, this is your liquid line, यह है आपका क्या composition of last drop of liquid, last drop of liquid, तो यहाँ x7 है तो xb1b, x a dash है तो y a dash है तो y a dash है तो y b dash है, यही चीज यहाँ पर मैंने दाल दिये, उठा के, क्या यह चीज मैंने उठा के यहाँ डाली है, देख लो जनाब, और यह यहाँ से फिर से वही वाला formula, यह formula अपलाई करके आप, यहाँ से क्या निकाल सकते हूँ, x a dash xb dash निकाल सकते हूँ, सारी value आपको दी चाहो तो आपकी question solve करके भी देख लेना, यहाँ से यहाँ से आपको पता है, कैसे पता है, x a आपको 0.5 पता था, देखो, x a 0.5 है तो आपको y dash b to 0.5 है और y dash 0.5 है तो यह भी 0.5 है, लोग, y dash 0.5, 0.5, इधर यह 1 हो गया, p a note पता है, 500 by 200, चलो डालो चाहे एक बार, 0.5 by 0.5, दिखे जरा सा, इकोस to 500 by 250, तो आपका 2 into x a dash by x b dash, यह लिजे, यह 1 हो गया, इधर 2 चला गया तो 1 by 2 हो गया, 1 by 2, इकोस to x a dash by x x b dash, x b dash को आप 1 minus x a dash लिखो, देखो ना जड़ा जनाब, इसको इधर लिजे, तो 2 x a dash is equals to 1 minus x a dash, x dash इधर जाएगा, तो 3 हो जाएगा, तो यहां से x a dash आपका 1 by 3 हो गया, लो, x dash 1 by 3 हो गया, तो आपका x b dash, 1 minus 1 by 3, 2 by 3 हो गया, तो आपका x b dash, 1 minus 1 by 3, 2 by 3 हो गया, so this will be the composition of last of liquid, लो आगया, और composition of first bubble क्या होगा, y a and y b, तो भया, y a, y a and y b, तो यहां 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 पर टालो, तो y a और y b निकालना है, तो y a, p a not कितना था बिटा यहां पर बतो, y a, y b हो गया, तो यहां पर 5 minute by 250, तो यहां पका कितना आजाएगा, 2 into x a, x a आपका 0.5, तो x b भी 0 0.5 हो गया, अगर x is 0.5 हो, तो x b भी 0.5, तो यह तो 1 हो गया, तो आपका y a by y b यह आ गया, 2, तो यहां से y a by 1 minus y a, equals to 2, तो यहां से इसको इधर ले जाओगे, तो y a equals to 2 minus 2 y a, 3 y, तो y a यहां से आपका 2 by 3 आ जाएगा, लीजे जनाब, लीजे, 2 by 3, so composition of first bubble, is 2 by 3, तो y अ आपका 1 minus करोगे, तो 1 by 3 आ जाएगा, लीजे, calculation भी कर दिया, calculation भी कर दिया, अब नब बताओ, bubble point, dew point, यह सारी के सारी कहानिया क्या आप समझ में आगे ही क्या होता है, क्या होता है, dew point, क्या होता है, tie line, है ना, कैसे हम graph बनाते है, condensation, vaporization, मुझे लगता कि यह concept, अब आपक अब सारे questions बना सकते हो, सारे questions बना सकते हो, चुटकी में बना सकते हो, तो यह concept था, तो मुझे लगता है, मुझे उमीद है कि मैंने आपको 100% शिखा दिया, comment जरूर किया करो, मैं बार और बोलता हूँ कि अगर आपने वीडियो देख रहे हो, तो आप comment जरूर करो, आपको खराब comment लिखो, लिखो जरूर और अच्छा लगे, तो share करो, दोस्तों को बताओ, अगर आपको फायदा है, तो कभी selfish नहीं होना है, दोस्ते कभी फायदा होना चाहिए, और उसको भी बताओ, और इस तरह से आगे बढ़ो, आप भी और चैनल को भी आगे बढ़ो, तो आपको question दिखाया था, कि हाप विपराइज हो गया, तो उसका भी concept पहले बताओंगा, फिर उसको question कराओंगा, तो चलिए बटा, आज जी class में इतना ही रखते हैं, तो thank you very much बटे, God bless you all, love you all, खुब पढ़ो, खुब लिको, खुब आगे बढ़ो, वाइनोटी, झाल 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 6, दिसाओंगा, वाइनोटी, पाल झाल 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 झाल, झाल झाल, खुब लिको, लिकशना ही जी रखते हैं, पुब हो गज़ आफके जी एको 20 में तो झाल